इस डेमो वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे QuickPic का facial recognition यूज़ करके आप photos high quality में अपने दोस्तों और रिष्टदारों के साथ तुरंच share कर सकते हैं। आईए शुरू करें। QuickPic के mobile app पे sign करने के लिए अपने phone number या email ID से register करिए और OTP verify करके अपना नाम add करिए। प्रोफाइल आइकन पर tap करें और QuickPic को camera permission दे। फिर अपनी एक selfie कीचिए। इस selfie को use करके QuickPic Face Recognition Technology से हर ग्रूप में आपके photos खोच कर आपको तुरंद दिखा देगा। Profile बन जाने के बाद Group जॉइन करने के लिए इस बटन को tap करें। यहां आप Group के 6-digit U-code एंटर करके या फिर QR Code scan करके Group जॉइन कर सकते हैं। Group admin ने अगर invite link शेर किया हो तो उस पे क्लिक करके भी join कर सकते हैं। एक नया Group बनाने के लिए इस बटन को tap करिए और Group का नाम डालिए। फिर एक cover image अड़ करिए। फिर इस Group के privacy settings सेट करिए। अगर आपके event के photos, family trip या birthday party जैसे personal location के हो तो आप personal group setting चूज कर सकते हैं जिसमें सभी members ग्रूप के सारे photos देख सकते हैं। और अगर आप किसी शादी या business conference जैसे बड़े event के photos upload करना चाहते हैं तो पबलिक group सेलेक्ट करिए जिसमें सारे members सिर्फ अपने photos देख पाएंगे। इसके नीचे आप advanced settings में जाके group के upload permissions चेंज कर सकते हैं। ये सारे privacy settings आप बाद में भी edit कर सकते हैं। ग्रूप settings में जाकर अब ग्रूप बनाने के बाद लोगों को invite करिए, invite link, you code या QR code शेयर करके फोटोज और वीडियोज अप्लोड करने के लिए ये बटन टैप करिए, फिर आप gallery से या Google Drive, OneDrive, Dropbox का link एंटर करके photos अप्लोड कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि ये एक folder link है, ना कि individual photo का और इस link का public access on होना चाहिए। वीडियोज अप्लोड करने के लिए आप YouTube link अड़ करें या फिर gallery से अप्लोड कर सकते हैं। अगर आप computer से काफी सरे folders या हजारो photos एक साथ upload करना चाहते हैं, तो quick pic के website पर directly upload करिए। अगर internet की problem आती है या किसी और current से आपका upload रुख जाता है, upload process को फिर से दोहराईए। जो images पहले से uploaded है, quick pic उसको skip करके बची हुई photos upload करतेगा। Group create या join करने के बाद अपने pictures my photos section में देख सकते हैं, photos पर click करें उसे full screen में देखने के लिए। यहां आप photos को download, share, archive या favorite कर सकते हैं। All photos पे tap करके group के सारे pictures देखिए। Multiple photos को download करने के लिए select button का use करें। अगर download बंथ है तो group admin से बात करें। Group के सारे photos, date, uploads और folders में organized है। Public group में अगर आपको partial access मिला है तो आप सारे photos नहीं देख सकते। लेकिन सब लोग highlights folder देख सकते हैं, जिसमें event के सारे best photos uploaded होते हैं। Group settings बदलने के लिए group name पर tap करिए। Pencil button क्लिक करके आप group name और icon चेंज कर सकते हैं। Public group में सिर्फ admins ये कर सकते हैं। Add participants पे tap करके आप अपने contact list से group members add कर सकते हैं। Group के सारे existing members इसके नीचे दिखेंगे। Admins दूसरों को admin rights दे सकते हैं और members को group से निकाल भी सकते हैं। आप खुद भी group leave कर सकते हैं। अगर group का आखरी member leave कर देता है तो group automatically delete हो जाएगा। Admins के पास सारे rights होते हैं। वो photos delete कर सकते हैं और group की privacy settings भी change कर सकते हैं। Users home page पर जाकर my photos पर tap करके हर group से अपने सारे photos देख सकते हैं। My photos दिन, महिने, साल और groups के हिसाब से organized है। Users heart icon पर tap करके अपनी सारी favorite photos भी देख सकते हैं। Top right corner में इन तीन dots को tap करके अपनी contact list खोजिए। Contact पर tap करके आप उनके साथ common photos और group देख सकते हैं। आप profile settings खोल कर pencil बटन पर tap करिए अपने login details बदलने के लिए। यहां storage ट्रैक करके देख सकते हैं कि आपने कितने photos अपलोड किये हैं। अपने friends और family को close friends की तरह add करिए और public groups में उनके photos देखिए। Auto download section में आप members को select करके उनके common groups वाले photos automatically download कर सकते हैं। Quick pick के premium plan में आपको और भी ज्यादा features और storage space मिलता है। आप अपनी upload limit 50,000 photos तक extend कर सकते हैं। Photos का download और screenshot आफ करके सिर्फ view access भी रख सकते हैं। 50 से भी ज्यादा gallery designs यूज कर सकते हैं। Group के 1000 photos एक click में डाउनलोड कर सकते हैं। और members का registration and interaction भी track कर सकते हैं। ये सभी features यूज करने के लिए आप हमें email या WhatsApp पर contact कर सकते हैं। कर सकते हैं। कर सकते हैं।